आज हम आए हुए हैं सगुना मोर हाइटेक होस्पिटल के पीछे मकान देखने यह रोड हो गया 14 फिट का रोड है यह 14 फिट का रोड है इधर से आप हाइटेक होस्पिटल निकल जाएंगे इधर से सगुना मोर यह मकान है जो कि देर कठा में बना हुआ है काफी खुबसूर है देखिए मकान अब हम लोग मकान के अंदर जा रहे हैं यह मकान के अंदर एक पार्किंग इस्पेस है पार्किंग इस्पेस इधर गार्डिनिंग वेगड़ा करने के लिए जगा यह पार्किंग इस्पेस अब यह देखिए काफी खुबसूरत मकान है अब यह मकान से मकान में आड़े हैं लोग यह उठने बैठने का जरा आगे बनाया हुआ है और यह एक बेड्रूम हुआ है जो कि काफी इस्पेसियस बेड्रूम है समान वगेरा रखने के लिए खांचा बना हुआ है एक खिर्की चारू तरब से बना हुआ है एक दो तीन खिर्की है पल्टिलेशन के लिए भी जगा है इस बेड्रूम यह एक बाथरूम हो गया यह बाथरूम काफी इस्पेसियस बाथरूम गया यह बाहर जाने का एक और रास्ता भी है यह सिड़ी हो गया और एक रास्ता बाहर जाने का इधर से भी है यह हॉल हो गया हॉल में भी आपको खिर्की बना हुआ है वर्टिलेशन काफी इस्पेसियस है हॉल हॉल से लगे यह हो गया आपको कीचन जोकि काफी खुबसूरत कीचन भी है खिड़की बना हुआ हावा पानी के लिए उनसे सटे एक यह बेड्रूम दूसरा बेड्रूम है यह